Sum with condition that is sum if, ठीक है। सम इफ में हमने सेलेक्ट किया अपना रेंज, आपको जो पुणे है कहाँ मैच करना है, तो पुणे मैच करना है कॉलम ई के अंदर। फिर आता है क्राइटेरिया, कि क्राइटेरिया मतलब कि क्या सर्च ढूंढना है, तो मैंने बोला पुणे को ढूंढना। फिर आता है सम रेंज, कि आपको सम किसका करना है, तो मैंने बोला कि यहाँ पे कॉलम सी को सम करना है। एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आपका रिजल्ट 278 आ गया। मैं दोबारा करके दिखाता हूं, देवेंद्र जी ध्यान से देखिएगा। मैंने लिखा नोएडा और इक्वल मैंने लगाया फॉर्मूला सम इफ का। सम इफ में हमने सेलेक्ट किया अपना स्टोर, फिर सेलेक्ट किया कि क्या मैच करना है, तो नोएडा मैच करना है। किसमें करना है, क्या करना है, मतलब किसको सम करना है, तो क्वांटिटी को सम करना है, तो क्वांटिटी आ गई। तो इसलिए सिर्फ इसमें से सिर्फ नोएडा का जो सम था उसको दिखाया, ना कि ओवरऑल सम को। ओके, समझ में आ गया? तो किसी एक डेटाबेस में से किसी पर्टिकुलर फील्ड के अकॉर्डिंग शॉर्ट सम वगैरह करना है तो उसके लिए हम सम इफ लेते हैं। लेकिन क्राइटेरिया थोड़ा अलग है, जैसे कि यहाँ क्वांटिटी जो है ना कई बार 15 से ऊपर वाली है, तो मुझे टोटल एमआरपी मान लीजिए कि एमआरपी मैं लाऊं कि मुझे ऐसा चाहिए जिसकी एमआरपी 500 से ऊपर है, तो हम ये जानना चाहते हैं कि 500 से ऊपर वाली एमआरपी का टोटल क्वांटिटी कितना है, 500 एमआरपी से ऊपर वाले की टोटल क्वांटिटी कितनी है। तो इसके लिए हम लगाएंगे sum if formula also. Sum if हमने एमआरपी को सेलेक्ट किया और हम ये लिख दे 500 को, और फिर हमने क्वांटिटी को, तो जो 500 लिखेंगे ना उसमें इस तरह का ग्रेटर देन का साइन होना चाहिए। तो 500 से ऊपर वाले की अकॉर्डिंग क्वांटिटी यहाँ पे लेके दे दिया कि 1833 क्वांटिटी सेल हुई है, इसकी एमआरपी 500 से ऊपर है। तो इसी तरह से आप greater than, less than, greater than equal to, less than equal to और नॉट इक्वल टू जैसे फीचर्स को यूज कर सकते हैं, नॉट इक्वल टू फीचर्स को यूज कर सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होगा कि नंबर्स लिखे होंगे कि 500 से ऊपर वाले कितने हैं, 700 से ऊपर वाले कितने हैं, 300 से ऊपर वाले कितने हैं, इस तरह से। तो सब में मैनुअली जाके आपको ग्रेटर देन का साइन लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी। तो ये चीजें फॉर्मूले के अंदर की जा सकती है। तो सम इफ हमने रेंज लिया एमआरपी, यहाँ पे लेते हैं क्राइटेरिया कि is greater than equal to और इन्वर्टर में डाल के एन परसेंटेज 500 को सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर कॉमा हम सिलेक्ट कर लेते हैं क्वांटिटी, देन ओके, रिजल्ट आ गया। अब यहाँ पे हम बात करते हैं जैसे कि दिल्ली है और यहाँ पे दिल्ली भी है और यहाँ पे न्यू दिल्ली भी है। तो प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं दिल्ली को सम करूँ तो हमारा न्यू दिल्ली नहीं इंक्लूड होगा, अगर न्यू दिल्ली को करूँ तो फिर दिल्ली इंक्लूड नहीं होगा। तो इस केस में हम यहाँ दिल्ली को लिखेंगे स्टार के अंदर। किसके अंदर में? स्टार के अंदर। इसको बोलते हैं कंटेंट भी, जैसे हमने वी लुकअप में किया था सेम उसी तरह से। यहाँ पे सम इफ हमने रेंज सेलेक्ट किया जो कि हमारा स्टोर है, क्या मैच करना है, दिल्ली को मैच करना है, और क्राइटेरिया में हमने ले लिया क्वांटिटी को। एंटर प्रेस करेंगे, देखिए क्वांटिटी का टोटल जो दिल्ली और न्यू दिल्ली दोनों का है दे दिया। इसी में आप अगर स्टार दिल्ली करते हैं तो ये होता है एंड विथ दिल्ली, और यहाँ पे दिल्ली स्टार करते हैं तो ये होता है स्टार्ट विथ दिल्ली। और सेम उसी तरह से मुझे तीन कैरेक्टर जैसे जीजीएन है, एमयूजेड है, ये सारे हमारे आ, ए है, वेंडर है, तो मैं तीन क्वेश्चन मार्क करेंगे जैसे मैं वी लुकअप में किया था, तो जितने भी तीन क्वेश्चन मार्क वाले हैं वो सम कर लेंगे। इसको सिलेक्ट किया हमने, इसको सिलेक्ट किया एंड अपनी क्वांटिटी को सिलेक्ट कर लिया। एंटर प्रेस किए तो देखिए 597 आ गया। लेकिन कब क्या हो कि मेरे पास दो कंडीशंस हो, मतलब मुझे चाहिए कि जनवरी में पुणे सेल का, पुणे का क्या सेल, पुणे जिसकी क्वांटिटी, जिसकी एमआरपी 500 हो, उसकी क्वांटिटी कितनी होगी। तो तीन कंडीशंस मैच करने हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि सम इफ फॉर्मूला एक बार में एक ही कंडीशन को लेगा, एक बार में एक ही कंडीशन को लेगा, एक से ज्यादा कंडीशंस को नहीं लेगा। इस केसेस में यहां हम लगाएंगे फॉर्मूला सम इफ्स का। किसका? SUMIFS। SUMIFS में हम अब यहाँ थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, हम पहले रेंज को सिलेक्ट करेंगे। किसको सिलेक्ट करेंगे? रेंज, मतलब कि किसका सम करना है। तो हमें क्वांटिटी का सम करना है, तो जाहिर सी बात क्वांटिटी के कॉलम पे क्लिक करेंगे, पूरा कॉलम सिलेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे सी बाई सी भी दिख जाएगा। फिर यहाँ पे कॉमा हम सिलेक्ट करते हैं पहली कंडीशन जो कि है मंथ, फिर कॉमा अपनी पहली कंडीशन को सिलेक्ट करते हैं। दूसरा हम यहाँ पे दूसरी कंडीशन सिलेक्ट करते हैं स्टोर, और अपनी दूसरी कंडीशन को सिलेक्ट करते हैं।
तीसरा, तीसरी कंडीशन एमआरपी है और हमने तीसरी कंडीशन को यहाँ सेलेक्ट करते हैं, एंटर प्रेस करते हैं, रिजल्ट देखिए 127 आ गया। तो तीन कंडीशन को देखते हुए ये आ गया। हालाँकि इस तरह की समरी निकालने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, पिवट का यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए कि मुझे मंथ वाइज टोटल क्वांटिटी चाहिए, तो मेरे पास दो तरीके हैं कि हम इसको सेलेक्ट करें और इंसर्ट करें पिवट, और पिवट में हम क्या करेंगे, मंथ को यहाँ डाल देंगे और हम यहाँ पे क्वांटिटी डाल देंगे। एवरेज ऑफ एमआरपी डालना है तो यहाँ पे एवरेज ऑफ एमआरपी भी डाल देंगे। देखिए दिक्कत क्या होता है कि अगर मैं यहाँ कोई चेंज करूँ तो पिवट में रिफ्रेश करना पड़ता है तब चेंज होता है, लेकिन फॉर्मूला ऐसा नहीं करता है। तो चलिए फॉर्मूला में हम करते हैं। हमारे पास एक फॉर्मूला होता है यूनिक का, जो कि किसी कॉलम में से बताता है कितने यूनिक है। मतलब कि जैसे जनवरी इसमें कई बार रिपीटेड है, लेकिन यहाँ पे एक जनवरी देगा, जैसे कि पिवट दे रहा था। तो जनवरी वाइज मुझे क्वांटिटी का टोटल चाहिए और एमआरपी का एवरेज चाहिए। तो यहाँ पे सिंपल सा लगाते हैं हम SUMIFS का फॉर्म, SUMIFS रेंज, जिसमें हम जैन को सिलेक्ट करेंगे, मंथ वाले कॉलम को, इसको सिलेक्ट करेंगे, कॉमा, और सिलेक्ट कर लेंगे अपनी क्वांटिटी को। नीचे की तरफ ड्रैग कर दीजिए, ये आपके टोटल्स निकाल के दे दीजिए। एमआरपी के लिए क्या निकालेंगे, जैसे SUMIFS होता है ऐसे हमारे पास एवरेज इफ होता है। तो एवरेज इफ हमने रेंज लिया कि किसमें हमें मैच करना है, तो हमें मंथ में मैच करना है, और यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया और एमआरपी जिसका एवरेज निकालना है वो सिलेक्ट कर लिया। तो रिजल्ट आ गई, और इसको नीचे की तरफ ड्रैग कर दीजिए और नीचे की तरफ ड्रैग करते आपके यहाँ पे आ गए। और जैसे ही चेंज हुआ, जैसे मान लीजिए कि मैं सेवन की जगह पे सेवेंटी कर दिया, भी एंटर नहीं प्रेस किया हूँ, लेकिन जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा देखिए 278 चेंज होके 341 हो जाएगा। जस्ट एक एंटर पे, जस्ट एंटर, समझे? तो जैसे SUMIFS लगाया ऐसे आप एवरेज इफ लगाए।
सर चेक कैसे करेंगे अगर गलत हो तो कि हम सही कर रहे हैं नहीं कर रहे?
चेक करने के लिए आप सिंपल सी बात है, इसको फिल्टर लगा लो। मैंने यहाँ पे गए और यहाँ पे हमने क्या किया कि जैन को सेलेक्ट किया एंड ओके किया। अब यहाँ पे इसका टोटल कर लीजिए, इसका टोटल क्या आ रहा है 341 आ रहा है ना, 341,
एवरेज
समझे?
एवरेज सर इलेवन आ रहा है इसका।
थ्री फोर इसका है ना, हाँ क्वांटिटी एमआरपी का एवरेज है ना, तो इसको सेलेक्ट कीजिए।
एमआरपी का निकालना है ना। अच्छा हाँ ठीक हाँ ठीक। हम्म।
इसका एवरेज देखिए क्या है, एवरेज है 507, बिल्कुल परफेक्ट है 507, ठीक है।
हम्म, ठीक।
तो एवरेज इफ समझ में आ गया, सम इफ और एवरेज इफ दो चीज समझ में आ गया आप लोगों को? कोई डाउट इसमें सर?
नहीं सर। नहीं सर।
किसी को नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें मान लीजिए काउंट चाहिए, जैसे ओवरऑल एवरेज के लिए तो हम एवरेज लगाते हैं ना, यहाँ पे ओवरऑल एवरेज निकालना है तो यहाँ पे हम एवरेज लगा लेते हैं, तो ये बता देता है कि एमआरपी का एवरेज क्या है। और मुझे पुणे का एमआरपी का एवरेज चाहिए तो यहाँ पे एवरेज इफ लगा लेते हैं कि एवरेज इफ हमने बोला कि मुझे इसमें पुणे, अ, पुणे को सर्च करना है और यहाँ पे क्वांटिटी हमने एमआरपी ले ली, इसके एवरेज लेना है। जब मल्टीपल कंडीशंस होती है तो यहाँ पे हम एवरेज इफ लगाते हैं, एवरेज इफ्स, एवरेज इफ्स, और हमने सेलेक्ट किया, uh, sum of the average, average range of the average, criteria 1, criteria 1 range, criteria 1, criteria 2 range, criteria 2 and criteria 3 range and also criteria 3। तीन कंडीशन को देखते हुए ये एवरेज निकाल के दे दिया।
इसमें आता है काउंट इफ का फॉर्म, काउंट का। देखिए अगर मुझे पता करना है कितना काउंट है तो काउंट का फॉर्मूला क्या करता है, नंबर काउंट करके देता है कि क्वांटिटी में कितने काउंट, 346 मतलब कि 346 रो यहाँ है, क्या है 346 रो। लेकिन आ, मुझे पता करना है यहाँ पे कि पुणे कितना काउंट है, तो इसके लिए हम काउंट इफ लगाते हैं कि काउंट इफ, और हमने वो सिलेक्ट किया कॉलन ई और बता देगा कि इसमें पूना कितना बार रिपीट है, या फिर एमआरपी 500 जो आया है 883 उसकी कितनी बिल जनरेट हुई है। तो यहाँ पे भी हम काउंट, यहाँ पे काउंट इफ लगा सकते हैं, काउंट इफ, और इसको सिलेक्ट किया और हमने नहीं यहाँ पे इसको एमआरपी को सिलेक्ट किया, ले लिया। तो जो हमने सम इफ, जो हम एवरेज इफ में जो सारे कंडीशन लगाए हैं ना, वो हम काउंट इफ में भी लगा सकते हैं। ठीक है, समझ में आया कि नहीं सर आपको?
हाँ जी सर, आ गया।
अब इसमें आती है कि जब मेरे पास एक से ज्यादा कंडीशन हो तो यहाँ पे हम लगाएंगे फॉर्मूला काउंट इफ्स का। किसका लगाएंगे? काउंट इफ्स आईएफएस, जिसमें हम सिलेक्ट करेंगे अपना कि आ, किसका काउंट करना है। तो इसमें जनवरी को सिलेक्ट किया हमने, जैन को मैच करेंगे, हमने स्टोर को सिलेक्ट किया और हम स्टोर मैच करेंगे और हम सिलेक्ट करेंगे एमआरपी और ग्रेटर देन एमआरपी। तो यहाँ आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा 30। ठीक है।
इस फाइल को सेव करके आपको मैं भेज देता हूँ, ठीक है। अब इस फाइल पे आप कीजिए प्रैक्टिस। कल हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये पिवट टेबल को रिप्लेस, रिप्लेस करता है। तो एक बार इसको जो है आप प्रैक्टिस कर लीजिए, फिर अगली क्लास में हम इस।